हाय, तो देखिए मैसेज आ गया। देख रहे हैं गाइज, मैसेज आ गया। इसका मतलब कि आपका कॉन्टैक्ट अनब्लॉक हो चुका है और आप इसी तरीके से अपने WhatsApp को अनब्लॉक कर सकते हैं। अगर आप सभी गूगल पे, यूट्यूब पे, इंटरनेट पे बहुत सभी जगहों पे ये चीज़ सर्च करते रहते हो कि खुद को WhatsApp पे अनब्लॉक कैसे करें, अगर किसी ने हमें WhatsApp पे ब्लॉक कर दिया है तो खुद को अनब्लॉक कैसे करें, WhatsApp से खुद को अनब्लॉक कैसे करें, इन सभी प्रश्नों के आंसर आज मैं आप सभी को सिर्फ एक वीडियो के अंदर लेकर आ चुका हूं। दोस्तों, अगर आपको भी किसी ने WhatsApp पे आपको भी किसी ने ब्लॉक कर दिया है और आप उनके ब्लॉकेड कॉन्टैक्ट लिस्ट में जाकर सेव हो चुके हो, तो आज आपके लिए ये वीडियो है और आप इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए, क्योंकि यहाँ पे आपके सभी सवालों के आंसर hindi में दिए जाते हैं। तो इस बात पे इस वीडियो को एक लाइक करना तो बनता ही बनता है, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और घंटी को ऑन करना मत भूलिएगा। सो नमस्कार दोस्तों, मैं Rajaram Prasad और आप देख रहे हैं Sikhe all in Hindi. अगर आप इस वीडियो पे इसलिए क्लिक किए हो कि आज मैं इस वीडियो को देखकर अपने WhatsApp नंबर को ब्लॉकेड कॉन्टैक्ट से हटा सकता हूं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इस पर्पस से इस वीडियो के ऊपर क्लिक किए हो तो आप अभी से इस वीडियो को देखना बंद कर दो, क्योंकि यहाँ पे आपको ये चीज़ नहीं मिलने वाला है। लेकिन आज मैं आप सभी को लाइव प्रूफ दिखाऊंगा कि क्या हम WhatsApp से खुद को अनब्लॉक कर सकते हैं। जो भी इंटरनेट पे ट्रिक अवेलेबल है उन ट्रिक का इस्तेमाल करके क्या हम अपने आप को किसी ने अगर ब्लॉक कर दिया है तो अनब्लॉक हो सकते हैं। तो बिना किसी देरी के हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। अभी आप जैसा कि देख सकते हैं कि इन दोनों कॉन्टैक्ट में आपको ऑनलाइन ऑनलाइन दिख रहा है। यहाँ पे मैं आप सभी को सब कुछ एकदम लाइव दिखाने वाला हूँ। यहाँ पे आप इस नंबर को नोट कर लीजिएगा, ये इस चैट का नंबर है। यहाँ पे मैं इस चैट को ब्लॉक करने वाला हूँ। फोकस कीजिएगा, आपको यहाँ पे ऑनलाइन हाइड हो जाएगा और आपका डीपी भी गायब हो जाएगा जब आपको कोई ब्लॉक कर देता है तो। तो यहाँ पे मैं इस कॉन्टैक्ट को ब्लॉक कर देता हूँ। ये देखिए, यहाँ से मैंने इसे ब्लॉक कर दिया, यहाँ से डीपी हट गया, ऑनलाइन गायब हो गया, नंबर यही है। अब मैं इस फ़ोन को ऐसे ही चुपचाप नीचे रख देता हूं और जो भी ट्रिक लोग हमें यूट्यूब पे बताते हैं वो मैं इस फ़ोन के अंदर अप्लाई करता हूं और देखते हैं कि क्या हम अपने इस फ़ोन से अपने इस नंबर को अनब्लॉक कर सकते हैं। दोस्तों आज आप सभी को एक नए नए झूठे और फेक ट्रिक को रिवील करने वाला हूं और आप सभी का समय बचाने वाला हूं। आज मैं आप सभी को दिखाऊंगा कि कैसे यूट्यूब पे जो वायरल हो रहा है एक ट्रिक, कि कैसे आप अपने WhatsApp को अनब्लॉक कर सकते हो। तो यहाँ पे बताया जाता है कि आप थ्री डॉट पे क्लिक करो, सेटिंग पे क्लिक करो, अकाउंट पे क्लिक करो, प्राइवेसी पे क्लिक करो और अगर आपका यहाँ पे रीड रिसिप्ट बंद है तो इसे चालू कर दो इस तरीके से। इसका क्या लॉजिक है अनब्लॉक होने में, आज तक WhatsApp भी परेशान होगा। अगला जो, अगला जो मेथड यहाँ पे वायरल हो रहा है वो होता है कि नोटिफिकेशन के अंदर जाओ और यहाँ पे तीन डॉट पे क्लिक करो, रीसेट नोटिफिकेशन सेटिंग, इनको आप डिफ़ॉल्ट कर दो। ये देखिए इस तरीके से आप इसको डिफ़ॉल्ट सेटिंग पे छोड़ दो। अब बैक आ जाओ, ठीक है। और यहाँ पे आप अब तीन लाइन पे क्लिक करो, यहाँ पे आप अब न्यू ब्रॉडकास्ट इसके ऊपर आप क्लिक करो। यहाँ पे अब आप सभी को बताया जाता है कि उस कॉन्टैक्ट को सेलेक्ट करो जिसने आपको ब्लॉक किया है। तो मुझे इस पर्सन ने ब्लॉक किया था, मैंने सेलेक्ट कर लिया। एक और पर्सन को सेलेक्ट कर लीजिए ताकि आप अनब्लॉक हो सके। देखिएगा दोस्तों, लॉजिक पकड़िएगा कि इस ब्रॉडकास्ट से अनब्लॉक का क्या कनेक्शन है। ग्रुप का तो पता था कि अगर आप किसी फ्रेंड को बोलो कि आप ग्रुप को ऐड करो तब जाकर आप उससे बातें कर सकते हो। तो यहाँ पे पहले तो हम ब्रॉडकास्ट बना लेते हैं। ये देखिए ब्रॉडकास्ट बन चुका है। अब यहाँ पे जो मेन ट्रिक अप्लाई होता है वो यहाँ पे हमें बताया गया है कि आप अब क्या कीजिएगा, स्टार लिखिएगा और उसके बाद अनब्लॉक लिखिए इस तरीके से, और यहाँ पे वापस से स्टार लगा दीजिए और उसके बाद यहाँ पे इसे आप सेंड कर दीजिए। एक से दो मिनट का इंतज़ार कीजिए और उसके बाद आपका WhatsApp unblock हो जाएगा। चलिए मैं देखता हूँ क्या मेरा WhatsApp unblock हुआ।
ये देखिए दोस्तों, जैसा मैंने पहले छोड़ा था वैसा का वैसा ही है यहाँ पे। अगर मैं इसके ऊपर क्लिक करूँ तो देखिए ये अनब्लॉक हो गया। और यही चीज़ अगर मैं इसे वापस से ब्लॉक करता हूँ, ये देखिए कहाँ अनब्लॉक हुआ। आप सभी के सामने है किस तरीके से लोग आप सभी को बेवकूफ़ बनाते हैं, आप उम्मीद नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे यही चीज़ आप सभी को यूट्यूब पे बताया जाता है। करते क्या हैं, यहाँ पे आकर इसे अनब्लॉक कर देंगे। तो यहाँ पे अगर मैं फिर से मैसेज करूँ हाय, तो देखिए मैसेज आ गया। देख रहे हैं गाइज, मैसेज आ गया। इसका मतलब कि आपका कॉन्टैक्ट अनब्लॉक हो चुका है और आप इसी तरीके से अपने WhatsApp को अनब्लॉक कर सकते हैं। मतलब समझे आप लोग, जब तक उसका फ़ोन आप नहीं लोगे तब तक आप अपने आप को ब्लॉक अनब्लॉक नहीं कर सकते हो। दोस्तों, इंटरनेट पे या फिर मेरे द्वारा जो भी रियल ट्रिक है वो यही ट्रिक है जो अभी अब मैं आपको बताने वाला हूँ। अगर आपको अपने WhatsApp को अनब्लॉक कराना है बिना उसके फ़ोन को टच करे, तो यही एकमात्र तरीका है जिससे आप खुद को अनब्लॉक कर सकते हो। उसके लिए आपको अपने दोस्त से बोलना होगा कि भाई अपने WhatsApp पे एक न्यू ग्रुप बनाओ और उस ग्रुप में हम दोनों को ऐड करो। एक तो तुम खुद हो जाओ, एक अगले बंदे को ऐड करो जिसने आपको ब्लॉक किया है, और एक आप, यानी कि तीन बंदों को एक ग्रुप में ऐड होना है। यहाँ देखिए, एक कॉन्टैक्ट मैंने सेलेक्ट कर लिया, दूसरा कॉन्टैक्ट सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पे अब आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। ये वो बंदा है जिसने ब्लॉक किया है और ये आप हो जिसे अनब्लॉक होना है। यहाँ पे अनब्लॉक लिख दिए, ऐसे ही नाम रख दिया मैंने। उसके बाद यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक कर देना है। अब देख सकते हैं यहाँ पे भी घंटी बजा, यहाँ पे भी घंटी बजा। इसका मतलब कि आप अब अनब्लॉक हो चुके हो। तो अब देख सकते हैं कि यहाँ पे अनब्लॉक नाम से दोनों के अंदर आपका एक ग्रुप आ चुका है। देख सकते हैं, यहाँ पे आप क्लिक कीजिए, यहाँ पे आप क्लिक कीजिए और देख सकते हैं कि इस तरीके से आप उससे बातें कर सकते हैं।
यही एकमात्र तरीका है जिससे आप ब्लॉकेड बंदे से बात कर सकते हो या फिर खुद को अनब्लॉक कर सकते हो। अगर ये बंदा आपको वापस से ब्लॉक कर देता है, यहाँ पे अगर ये देख सकते हैं अभी मैंने अनब्लॉक किया था थोड़ी देर पहले, अगर मैं यहाँ पे इसे ब्लॉक कर देता हूँ तो भी आप अगर इस ग्रुप में बने हुए हो, इस ग्रुप में आप ज्वाइनेड हो और ये, ये कॉन्टैक्ट एग्जिट नहीं हुआ है, फिर भी आप इससे बातें कर सकते हो। देख सकते हैं अभी मैंने यहाँ पे आपके सामने ब्लॉक किया और यहाँ पे मैसेज का आदान प्रदान हो पा रहा है। देख सकते हैं गाइज, आप सभी के सामने लाइव डेमोन्स्ट्रेशन मैं आपको दे रहा हूँ, मैसेज का आदान प्रदान हो रहा है लेकिन आप यहाँ पे ब्लॉकेड हो। तो यही एकमात्र जरिया है जो आप अपने WhatsApp को अनब्लॉक कर सकते हो। और इससे पहले जो मैंने आपको तरीका बताया वो एकदम फेक है और आपको वो काम नहीं करेगा। तो अगर आप इसी तरीके से रियल, जेन्युइन और सही कंटेंट देखना चाहते हैं तो आप अभी के अभी इस चैनल को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और घंटी को ऑन कर देना, क्योंकि जो भी व्यूवर्स हमारे चैनल पे आते हैं वो फट से हमारे वीडियोज़ को देखते हैं, तभी तो आपके पास सही इन्फॉर्मेशन सबसे पहले जा पाएगा।